सभी को नमस्कार। मैं मनोज मिश्रा आपके अपने YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम संस्कृत के अंतर्गत प्रत्ययों की पहचान के बारे में पढ़ेंगे। यदि आप रीट परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और रीट परीक्षा चाहे लेवल फर्स्ट हो चाहे लेवल सेकंड हो, उसमें यदि आप संस्कृत भाषा का चयन करने जा रहे हैं तो वहाँ इस वीडियो को देखना आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। रीट संस्कृत में प्रत्यय की पहचान से संबंधित दो तीन प्रश्न अवश्य पूछ लिए जाते हैं। यदि आप इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे तो प्रत्यय से संबंधित कोई भी प्रश्न, कैसा भी प्रश्न आता है, उस प्रश्न को आप आसानी से हल कर सकेंगे। इस वीडियो में हम संस्कृत में जो प्रत्यय का प्रश्न आएगा उसको कैसे हल करना है, किस प्रकार से सही उत्तर निकाल सकते हैं, उसका एक सामान्य तरीका हम यहाँ सीखेंगे। यह वीडियो प्रत्यय की पहचान के लिए केवल रीट परीक्षा में ही उपयोगी रहेगा। सेकंड ग्रेड, फर्स्ट ग्रेड जैसी परीक्षाओं में यह इतना कारगर साबित नहीं होगा। केवल रीट के लिए हमने बिना विद्वान बने केवल एक पहचान करके सही अंक लाने या अपने प्रत्यय के पूरे अंक लाने के लिए इस वीडियो को बनाया गया है। तो शुरू से अंत तक वीडियो को ध्यान से सुने एवं रीट परीक्षा में प्रत्यय से संबंधित तीन अंक अवश्य प्राप्त करें। तो देखिए क्या है, कैसे अपन सही पहचान कर सकते हैं। टॉपिक है अपना आज का संस्कृत प्रत्ययों की पहचान करने का सामान्य तरीका। देखिए, रीट परीक्षा में प्रथम या द्वितीय भाषा संस्कृत में दो तीन प्रश्न प्रत्यय की पहचान से संबंधित होते हैं। इन प्रश्नों में हमें कोई पद या शब्द दे दिया जाता है एवं उस पद में निहित यानी छिपे हुए प्रत्यय की पहचान करनी होती है। आता है सही प्रत्यय पहचानने के लिए उस पद में अंत की ध्वनियों को देखकर कैसे पहचान करेंगे? अंत की ध्वनियों को देखकर सही प्रत्यय पहचानना चाहिए कि अंत में कैसी ध्वनि बच रही है, उसके आधार पर हम प्रत्यय को पहचानना सीखेंगे। अभ्यास के लिए हम कुछ उदाहरण यहाँ आपके सामने दे रहे हैं। सबसे पहले हम धातुओं के साथ जुड़ने वाले कृत प्रत्ययों को ले रहे हैं। कृत प्रत्ययों की पहचान कैसे करें? इसमें पहला प्रत्यय आपके सामने आ रहा है सत्री प्रत्यय। देखिए, सत्री प्रत्यय में इत संज्ञा करने के बाद में शेष क्या बचता है या इत संज्ञा कौन से वर्णों की होती है। इत संज्ञा का मतलब है कौन से वर्ण लुप्त हो जाते हैं, गायब हो जाते हैं। तो सत्री प्रत्यय में शुरू का स, तालव्य स और अंत का री है, इन दोनों की इत संज्ञा हो जाती है, इन दोनों का लोप हो जाता है। लोप होने के बाद में क्या बचेगा? जब स और री हटा देंगे तो अत इसमें शेष बचता है।
अब पहचान कैसे करें? इसकी पहचान का ये तरीका है कि कोई भी पद अपने पास में आया, उसके अंत में अन की आवाज़ आ रही है, जैसे गच्छन, पठन, धावन, चलन, पठन, लिखन, ऐसे रूप आ गए तो उनमें प्रत्यय पूछा गया कौन सा प्रत्यय होगा, तो वहां हमें सत्री प्रत्यय बताना है। गच्छन, पठन, लिखन, धावन सभी में कौन सा प्रत्यय है? सत्री प्रत्यय है। अब इसके रूप भी चल सकते हैं। पुल्लिंग का ये शब्द है गच्छन, स्त्रीलिंग में बनाएंगे तो इसी का रूप बनेगा गच्छन्ति, बड़ी ई की मात्रा का प्रयोग हो जाएगा। गच्छन्ति, पठन्ति, चलन्ति, धावन्ति, भवन्ति, बड़ी दीर्घ ई की मात्रा का प्रयोग करते हुए रूप बनाएंगे तो वो स्त्रीलिंग का रूप होगा, उसमें भी सत्री प्रत्यय हो जाता है। यदि नपुंसक लिंग का रूप हमें बताना हो तो वहां पर अंत में अत लिखा हुआ मिलेगा। गच्छत, धावत, पठत, लिखत, ऐसे रूप हमें नपुंसक लिंग में लिखे हुए मिल जाते हैं। तो आपको ये देखना है, अंत में अन हो तो सत्री प्रत्यय, स्त्रीलिंग के अनुसार अंति हो तो सत्री प्रत्यय, और नपुंसकलिंग के अनुसार अत अंत में लिखा हुआ हो तो सत्री प्रत्यय होगा। अब इनके एक वचन, द्विवचन, बहुवचन के रूप भी कई बार आ जाते हैं। जैसे गच्छन ये एक वचन का है, इसकी जगह आ जाए गच्छन्तौ, गच्छन्तः तो भी सत्री प्रत्यय ही बताना है। गच्छन में सत्री, गच्छन्तौ तो सत्री, गच्छन्तः तो सत्री प्रत्यय होगा। पठन, पठन्तौ, पठन्तः, धावन, धावन्तौ, धावन्तः, लिखन, लिखन्तौ, लिखन्तः, ऐसे रूप बनते रहेंगे। स्त्रीलिंग में है तो एक वचन में पठंती, द्विवचन में बनाएंगे तो पठन्त्यौ, और बहुवचन में बनाए तो पठन्त्यः, पठंती, पठन्त्यौ, पठन्त्यः। नदी शब्द की रूप तरह रूप चलेंगे। शब्द रूप में आपने याद किया हो, नदी, नद्यौ, नद्यः, तो पठंती, पठन्त्यौ, पठन्त्यः, गच्छन्ति, गच्छन्त्यौ, गच्छन्त्यः, धावन्ति, धावन्त्यौ, धावन्त्यः, ऐसे रूप चलेंगे। और नपुंसकलिंग में लिखत, लिखती, लिखंती, लिखत, लिखती, लिखंती, ये नपुंसकलिंग के रूप बहुवचन के अनुसार चल रहे हैं। तो सत्री प्रत्यय कैसे पहचानेंगे? पुल्लिंग का शब्द आता है तो अंत में अन होगा, स्त्रीलिंग का है तो अंति होगा, नपुंसकलिंग है तो अत होगा। दूसरा सानस प्रत्यय। सानस प्रत्यय में भी शुरू के स और अंत के च की इत संज्ञा हो जाती है, यानी लोप हो जाता है, और इसमें आन शेष बचता है। शेष क्या बचता है? आन शेष बचता है।
लेकिन यह प्रत्यय आत्मनेपद की धातुओं के साथ में ही जुड़ता है। आत्मनेपदी धातुएं होती हैं, कुछ फिक्स धातुएं हैं, उनके साथ में जुड़ेगा। और आत्मनेपद में कोई हलंत धातु अपने पास में आता है, जैसे लब धातु है या फिर याच धातु है, सेव धातु है, इनमें अंत में भय, च, व है, वो हलंत आते हैं। तो ये कोई भी हलंत धातु है उसमें आन के बजाय मान जोड़ा जाएगा। मान जुड़ करके जहाँ मान लिखा हुआ मिले वहाँ हमें सानच प्रत्यय मानना है। जैसे पूछ लिया गया, लभ मान है में कौन सा प्रत्यय है, लभ माना में कौन सा प्रत्यय है, लभ मानम में कौन सा प्रत्यय है। तो मान है पुल्लिंग में, माना स्त्रीलिंग में, मानम नपुंसकलिंग में, ऐसा रूप लिखा हुआ मिले तो सानस प्रत्यय मानेंगे। हर जगह पर आप देखेंगे धातु के साथ में अंत में मान है, माना, मानम लिखा हुआ हो तो सानस प्रत्यय मान लेना है। जैसे लब मान है, वर्तमान है, याच मान है, सेव मान है, वर्धमान है, इनमें सानस प्रत्यय है। इनके भी रूप चलेंगे। पुल्लिंग में तो राम शब्द की तरह जैसे राम है, रामौ रामः, तो एक वचन में लब मान है, द्विवचन में लभ मानव, बहुवचन में लभ मानः। स्त्रीलिंग का रूप बनाएंगे तो लता की तरह चलेंगे, जैसे लता, लते, लताः, तो एक वचन में सेव माना, द्विवचन में सेव माने, बहुवचन में सेव मानाः। नपुंसकलिंग में फल शब्द की तरह रूप चलेंगे, फलम, फले, फलानी, तो वर्तमानम, वर्तमानी, वर्तमानानी, ऐसे रूप चलेंगे। इनमें सानस प्रत्यय माना जाएगा। तो माना है, माना, मानम अंत में लिखा हुआ मिले तो कौन सा प्रत्यय बताना है, सानच। फिर तीसरा प्रत्यय लेते हैं तय प्रत्यय। तय प्रत्यय क्या है, इसमें शुरू के क की तो संज्ञा हो जाती है, इसका लोप हो जाता है और तय शेष बचता है। अंत में हमें तय शेष बचेगा। जैसे गत है, पठित है, उक्त है, लिखित है, अंत में तह जहाँ लिखा हुआ मेरे पुल्लिंग में तह है, स्त्रीलिंग में ता, नपुंसकलिंग में तम। पठित है, पठिता, पठितम, लिखित है, लिखिता, लिखितम, गत है, गता, गतम, कृत है, कृता, कृतम। ऐसे रूप जहाँ चलते हैं अंत में तह, ता, तम हो और धातु साथ में हो तो वो तय प्रत्यय होगा। इसमें भी पुल्लिंग में कोई शब्द आता तो राम की तरह रूप चलाएंगे, गत है, गतौ, गतः, पठित है, पठितौ, पठितः, लिखित है, लिखितौ, लिखितः। स्त्रीलिंग में आता है तो वही लता की तरह है, लता, लती, लतः, तो पठिता, पठिते, पठितः। नपुंसकलिंग में फल शब्द की तरह है, फलम, फले, फलानी, तो लिखितम, लिखिते, लिखितानी, ऐसे रूप इसमें चलते रहेंगे। लिखितम, लिखिते, लिखितानी। तो जहाँ तय है, ता, तम ये अंत में लिखा हुआ मिले तो तय प्रत्यय मानेंगे।
फिर है तवतु प्रत्यय। तवतु प्रत्यय में शुरू के क और अंत के ऊ की इत संज्ञा हो जाती है, लोप हो जाता है और तवत शेष बचता है। फिर पहचान कैसे करोगे? तो अंत में हमें वान, वती और वत लिखा हुआ मिलेगा। पुल्लिंग में वान, स्त्रीलिंग में वती और नपुंसकलिंग में वत होगा और धातु <coughs> उससे पहले हमें कोई ना कोई धातु का रूप लिखा हुआ मिलेगा। जैसे गम धातु में तवतु प्रत्यय से बनाएं तो गतवान, गतवती, गतवत, पठितवान, पठितवती, पठितवत, लिखितवान, लिखितवती, लिखितवत, उक्तवान, उक्तवती, उक्तवत। ऐसे जहाँ वान, वती, वत लिखा हुआ मिले अंत में तो वो तवतु प्रत्यय हो जाता है। इनके भी रूप चलेंगे, जैसे पुल्लिंग में है एक वचन में गतवान, द्विवचन में गतवंतौ, बहुवचन में गतवंतः, गतवान, गतवंतौ, गतवंतः। स्त्रीलिंग में नदी की तरह रूप चलाएंगे तो गतवती, गतवत्यौ, गतवत्यः, पठितवती, पठितवत्यौ, पठितवत्यः। और नपुंसकलिंग में गतवत, गतवती, गतवंती ऐसे रूप चलेंगे। ये <coughs> तवतु प्रत्यय के रूप हो जाते हैं। अगला प्रत्यय है ल्युट प्रत्यय। ल्युट प्रत्यय में ल और ट की तो इस संज्ञा हो जाती है और यू शेष बचता है। उस यू को भी फिर बाद में अनम आदेश हो जाता है, यू की जगह पर हमें अनम लिखना पड़ेगा, शेष यू बचता है। लेकिन आप ये मान लें कि अंत में जहाँ पर अनम लिखा हुआ मिल जाए वो प्रत्यय ल्युट प्रत्यय होता है और ये केवल नपुंसकलिंग में ही चलता है, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग में इसके रूप नहीं चलते। जैसे कर्णम, करणी, करणानी, पठनम, पठने, पठनानी। तो पठनम, करणम, भोजनम, धावनम, दानम, स्नानम, पानम, जहाँ पर भी अंत में अनम की आवाज़ निकली हुई मिले वहाँ प्रत्यय पूछे तो ल्युट प्रत्यय मानना है। दानम, स्नानम, पानम, करणम, मरणम, भरणम, पठनम, भोजनम, लेखनम, धावनम, सभी में कौन सा प्रत्यय होगा? लुट प्रत्यय होगा। और रूप चलाएंगे तो फल शब्द की तरह फलम, फले, फलानी, तो वैसे ही कर्णम, करणे, करणानी, दानम, दाने, दानानी, पठनम, पठने, पठनानी, ऐसे रूप चलते रहेंगे। अगला आता है घय प्रत्यय। घय प्रत्यय में घ और य की तो इस संज्ञा हो जाती है, शुरू का घ अंत का य, और केवल ए शेष बचता है। अब ए शेष बचाएंगे तो फिर रूप कैसे, इसके रूप जैसे लुट प्रत्यय केवल नपुंसकलिंग में बनता है, वैसे घय प्रत्यय केवल पुल्लिंग में ही बनेगा, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग में इसका कोई रूप नहीं बनता है। कोई भी धातु है उस धातु से कैसे अपन रूप बनाते हैं। पठ धातु में घय प्रत्यय जोड़ो तो पाठय बनेगा, ऐसे ही मान लीजिए आ गया कि लिख धातु में जोड़ो तो लेख है बनेगा, पठ से पाठ है, लिख से लेख है, भुज से भोज है या भोग है, इस प्रकार के रूप बन जाते हैं। <clears throat> दृश्य धातु से आंग उपसर्ग के साथ जोड़ें तो आदर्श है, हरि से हार है, क्री से कार है, ऐसे रूप जहाँ आते हैं वहाँ पर हम घय प्रत्यय मानते हैं। कभी आ गया कि उपकार है, ये पद कैसे बना है, इसका प्रकृति प्रत्यय बताओ, तो इसमें उप तो उपसर्ग है, क्री धातु है और क्री धातु के साथ में घय प्रत्यय जुड़ा हुआ है। तो ऐसे पाठ है, कार है, भाग्य है, कोई भी शब्द होते हैं इनमें हम घय प्रत्यय मानेंगे। रूप चलाएंगे तो राम की तरह चलेंगे, पुल्लिंग का है, जैसे राम है रामौ रामः, तो पाठ है पाठौ पाठः, भाग है भागौ भागः, हार है हारौ हाराः, कार है कारौ काराः, ऐसे रूप इनके पुल्लिंग के अनुसार चलते रहेंगे। अगला प्रत्यय है तिन प्रत्यय। तिन प्रत्यय में क और न की इत संज्ञा हो जाती है और ती शेष रहता है। ये केवल स्त्रीलिंग में चलता है। लुट प्रत्यय नपुंसकलिंग में, घय प्रत्यय पुल्लिंग में और तिन प्रत्यय केवल स्त्रीलिंग में प्रयुक्त होता है। पहचान ये है कि अंत में अगर आपको ती ही लिखा हुआ मिल जाए और उसमें प्रत्यय पूछा जाए तो वो तिन प्रत्यय माना जाएगा। जैसे गति ही, कृति ही, सुकति ही, भक्ति ही, युक्ति ही, भुक्ति ही, उपलब्धि ही, ये ती का धी भी हो सकता है कहीं कहीं, उपलब्धि ही, बुद्धि ही, ऐसे शब्द अगर आगे और उनमें प्रत्यय पूछा तो हमें तीन प्रत्यय बताना है। इनके भी रूप चलेंगे तो पुल्लिंग में हरि शब्द की तरह अपन चला सकते हैं, जैसे हरि ही हरि हरिय है तो गति ही गति गति है, इस प्रकार के रूप इनके चलते रहेंगे। गम धातु से गति, क्री धातु से कृति ही, वच धातु से उक्ति ही, ऐसे रूप इनके बन जाते हैं। फिर है तवा प्रत्यय। तवा प्रत्यय में शुरू के क की इस संज्ञा होती है और तवा शेष रहता है। तवा, लप और तुमुन ये तीन प्रत्यय ऐसे हैं जो लिंगों के अनुसार नहीं बदलते, तीनों के तीनों अव्यय प्रत्यय माने जाते हैं, इनके कोई रूप नहीं चलते हैं, एक ही रूप इनका चलेगा। जैसे कहा अंत में तवा लिखा हुआ, पहचान इनकी ये है, अंत में तवा लिखा हुआ मिलेगा तो वो कत्वा प्रत्यय होगा, तवा प्रत्यय होगा। जैसे गत्वा, पठित्वा, लिखित्वा, उक्तवा में कौन सा प्रत्यय है तो हमें त्वा प्रत्यय बताना है। इसी में होता है लप प्रत्यय। लप में क्या होगा, शुरू में तो आपको उपसर्ग लिखा हुआ मिलना चाहिए और अंत में बिना विसर्ग का यह लिखा हुआ मिलना चाहिए। विसर्ग नहीं हो, शुरू में उपसर्ग भी हो और वहाँ प्रत्यय पूछें तो लप प्रत्यय मान लेना है। जैसे कभी कहा गया आगत्य में कौन सा प्रत्यय है? तो शुरू में आ आंग उपसर्ग है और अंत में यह लिखा हुआ है विसर्ग के बिना है, तो ये लप प्रत्यय होगा। आंग उपसर्ग है, गम धातु है, लप प्रत्यय है, इससे आगत्य बनेगा। ऐसे सम पठ्य में सम उपसर्ग है, पठ धातु है, अंत में विसर्ग रहित यह है, तो ये भी लप हो गया। विलिखे वि उपसर्ग, लिख धातु लप प्रत्यय। विज्ञाय वि उपसर्ग, ज्ञा धातु लप प्रत्यय इनमें माना जाएगा। तो शुरू में उपसर्ग हो, अंत में विसर्ग के बिना यह लिखा हुआ हो, तो वहां हम लप प्रत्यय मानेंगे। फिर आता है तुमुन प्रत्यय। तुमुन प्रत्यय की पहचान कैसे होती है? इसमें जो उन है लास्ट में उ और न, इनकी तो संज्ञा यानी लोप हो जाता है और तुम शेष बचता है। तो अंत में अगर हमें कहीं तुम लिखा हुआ मिल जाए और वहां प्रत्यय पूछा जा रहा है तो वो तुमुन प्रत्यय बताना है। जैसे गंतुम में कौन सा प्रत्यय है तो तुमुन उत्तर होगा। पठितुम में कौन सा प्रत्यय है तो तुमुन होगा। गातुम तुमुन, वक्तुम तुमुन, भोक्तुम तुमुन। जहां पर भी अंत में तुम लिखा, द्रष्टुम कहीं पर टुम भी हो सकता है संधि के नियमानुसार द्रष्टुम में तुमुन प्रत्यय माना जाएगा। यष्टुम में तुमुन प्रत्यय माना जाएगा। तो ये तीन प्रत्यय हैं, तवा प्रत्यय, लप प्रत्यय, तुमुन प्रत्यय। तीनों के तीनों अव्यय प्रत्यय माने जाते हैं, इनके रूप नहीं चलते। आपको पहचान अंत में तवा मिले तो तवा प्रत्यय उपसर्ग के साथ यह लिखा हुआ हो अंत में तो लप प्रत्यय, और अंत में तुम लिखा हुआ हो तो तुमुन प्रत्यय मान लिया जाएगा। फिर अगला प्रत्यय आता है तव्यत प्रत्यय। तव्यत प्रत्यय में लास्ट के तैकीद संज्ञा होती है और शुरू वाला तव्य है वो शेष बचता है। तो अंत में कहीं पर भी तव्य लिखा हुआ मिल जाए वह तव्यत प्रत्यय माना जाएगा। जैसे गंतव्य है, पठितव्य है, लिखितव्य है, भोक्तव्य है, द्रष्टव्य है, ये तव्य है या टव्य है, कोई भी लिखा हुआ मिले वहीं पर हमें तव्यत प्रत्यय मान लेना है। इसके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं। पुल्लिंग में है तो तव्य है, स्त्रीलिंग में तव्या, नपुंसकलिंग में तव्यम। जैसे गंतव्य है, पठितव्य है, लिखितव्य है, द्रष्टव्य है, ऐसे रूप चलेंगे, इनमें अपन तव्यत प्रत्यय मानते हैं। रूप इनके चल सकते हैं, जैसे पुल्लिंग का शब्द है तो राम शब्द की तरह रूप चलाएंगे, राम है रामो रामः, तो गंतव्य है गंतव्यौ गंतव्यः। स्त्रीलिंग का शब्द है तो लता की तरह लता लते लताः, तो पठितव्या पठितव्ये पठितव्यः। और नपुंसकलिंग का शब्द है तो फल की तरह फलम फले फलानी, तो कर्तव्यम कर्तव्ये कर्तव्यानि, ऐसे रूप चलेंगे। तो जहाँ भी अंत में आपको तव्य है, तव्या तव्यम लिखा हुआ मिल जाए वहाँ प्रत्यय पूछा जाता है तो तव्यत प्रत्यय को सही उत्तर मानना है।
फिर है एनियर प्रत्यय। एनियर में रे की तो संज्ञा होगी और एनिये शेष बचेगा, तो आपको कहीं अंत में एनिये एणीय लिखा हुआ मिल जाए और वहाँ प्रत्यय पूछा जा रहा है तो वो एनियर प्रत्यय माना जाता है। जैसे पठनीय है में कौन सा प्रत्यय है, तो अंत में एनिये की आवाज़ आ गई तो एनियर प्रत्यय होगा। लेखनीय है, करणीय है, भरणीय है, स्मरणीय है, दानीय है, पानीय है, कोई भी ऐसा एनीय का आ गया तो वहाँ पर अपन ऐसे दर्शनीय है, स्थानीय है, इनमें कौन सा प्रत्यय है तो एनियर प्रत्यय मान लेते हैं। रूप इनके भी चलते हैं, पुल्लिंग में एनीय है, स्त्रीलिंग में एनिया, नपुंसकलिंग में एनियम, ऐसे रूप इनमें बचेंगे। और वचन के अनुसार चलाना हो तो राम है रामो रामः पुल्लिंग में है तो पठनीय है पठनीय पठनीयः, स्त्रीलिंग में है तो लता की तरह जैसे लता लती लता तो लेखनीया लेखनीये लेखनीयः। और नपुंसकलिंग में फल शब्द की तरह फलम फले फलानी तो करणीयम करणीये करणीयानी, ऐसे रूप चलेंगे। तो अंत में तब एनीय है एनिया एनियम लिखा हुआ मिले तो एनियर प्रत्यय बताना है। फिर है वुल प्रत्यय, इसमें शुरू के ण और लास्ट के ल की संज्ञा हो जाती है और वु शेष बचता है। जैसे लुट में यू को अन आदेश हो जाता है, वैसे इस प्रत्यय में भी वु की जगह पर अक आदेश होता है। तो लास्ट में अगर हमें अक लिखा हुआ मिल जाए, पुल्लिंग में अक, स्त्रीलिंग में ईका और नपुंसकलिंग में अकम, अक है ईका अकम ऐसे लिखा हुआ मिल जाए और वहाँ प्रत्यय पूछा जाता है तो वो वुल प्रत्यय सही उत्तर माना जाएगा। जैसे पाठक है, लेखक है, धावक है, भोजक है, ऐसे शब्द आ जाते हैं, दर्शक है, तो इनमें हमें वुल प्रत्यय मानना है। नवुल लिखा हुआ है, वुल प्रत्यय इसको बोला जाता है, ये मानना है। पुल्लिंग में अक है, स्त्रीलिंग में ईका, नपुंसकलिंग में अकम, पाठक है पाठिका पाठकम, दर्शक है दर्शिका दर्शकम, लेखक है लेखिका लेखकम, गायक है गायिका गायकम, नायक है नायिका नायकम। इनमें कौन सा प्रत्यय होगा तो वुल प्रत्यय माना जाएगा। रूप चलाएंगे तो वही पुल्लिंग में राम शब्द की तरह है, राम है रामो रामः, तो पाठक है पाठकौ पाठकः। स्त्रीलिंग में लता की तरह लता लती लता, दर्शिका दर्शिके दर्शिकाः। और नपुंसकलिंग में फल शब्द की तरह फलम फले फलानी, तो कारकम कारकी कारकाणी ऐसे रूप चलेंगी। फिर त्रिच प्रत्यय, अगला प्रत्यय है त्रिच। त्रिच में अंत का च है वो तो हट जाता है और त्रिशेष बचता है। इसमें यह होता है धातु के साथ में लास्ट में ता लिखा हुआ मिले पुल्लिंग में, स्त्रीलिंग में त्रि और नपुंसकलिंग में त्रिस्वर वाला जुरी है वो नपुंसकलिंग में काम में लिया जाता है। जैसे कर्ता में कौन सा प्रत्यय होगा तो यहाँ त्रिच प्रत्यय माना जाएगा। कर्ता, हर्ता, भर्ता, धर्ता, कोई भी शब्द पठिता, लेखिता, वक्ता, श्रोता, इनमें कौन सा प्रत्यय है? तो यहाँ त्रिच प्रत्यय सही उत्तर माना जाता है। स्त्रीलिंग में त्रि लिखा हुआ मिलता है, दात्री, नेत्री, वक्त्री, जो भी शब्द होगा उनमें त्रि होगा तो त्रि में त्रिच प्रत्यय माना जाएगा। इनके भी रूप चलेंगे। पुल्लिंग में कर्ता, कर्तारौ, कर्तारः, स्त्रीलिंग में कर्त्री, कर्त्र्यौ, कर्त्र्यः, नपुंसकलिंग में कर्त्री जैसे रूप बना लिए जाते हैं। तो जहां पर ता, त्रि, त्रि हो वहां त्रिच प्रत्यय मान लेना है। फिर है यत प्रत्यय, यत, न्यत और क्यप, ये तीनों भी एक जैसे प्रत्यय हैं। इनसे बने हुए जो शब्द हैं उनमें हमेशा तीनों लिंगों में रूप चलते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग। इनमें इस संज्ञा होने के बाद तीनों में अंत में यह शेष बचता है। यत में तै की संज्ञा होकर के यह शेष बचेगा, न्यत में अणय और तै की संज्ञा होकर के यह शेष बचेगा और क्यप में कै और पै की संज्ञा होकर के यह शेष बचेगा। तीनों में यह शेष बचता है। अब इनकी पहचान कुछ फिक्स धातुओं के साथ में होती है, जैसे ऋकारांत धातु में न्यत प्रत्यय होता है या हलंत धातु में न्यत प्रत्यय जोड़ा जाता है। सास जैसी धातु में क्या प्रत्यय है और स्वरांत धातुओं के साथ में यत प्रत्यय जोड़ा जाता है। जो स्वर के अंत वाली धातुएं हैं वहाँ यत प्रत्यय जुड़ेगा। जैसे पा धातु में यत प्रत्यय जुड़ने पर क्या बनेगा? तो पेय है, पेयौ, पेयः, ये राम की तरह रूप से राम है, रामौ रामः, तो पेय है, पेयौ, पेयः। इस तरह बनाए तो पेया, पेये, पेयम। नपुंसकलिंग में पेयम, पेये, पेयानी ऐसे रूप चलेंगे। तो पेय है, जेय है, देय है, गेय है, कौन सा प्रत्यय है? तो यहाँ पर यत प्रत्यय को सही उत्तर माना जाता है। ऐसे जेया, देया, गेया कौन सा प्रत्यय है? तो यत प्रत्यय है। देयम, गेयम कौन सा प्रत्यय मानेंगे? तो यत प्रत्यय को सही उत्तर माना जाएगा। न्यत प्रत्यय ज़्यादातर ऋकारांत और हलंत धातु में जुड़ता है, जैसे कार्य है, हार्य है, भार्य है, धार्य है, गद, इनमें कौन सा प्रत्यय है? तो इनका प्रत्यय जो होगा वो न्यत प्रत्यय माना जाता है। ऋकारांत धातु क्री धातु में न्यत प्रत्यय जोड़ो तो कार्य है, ह्री धातु में जोड़ो तो हार्य है, भ्री में जोड़ो भार्य है। रूप चलाएंगे तो वही राम लता की तरह रूप चलाएंगे। पुल्लिंग में कार्य है, कार्यौ, कार्य, इसलिए में भार्या, भार्ये, भार्या, नपुंसकलिंग में हार्यम, हार्ये, हार्याणी ऐसे रूप चलेंगे, वो प्रत्यय न्यत प्रत्यय माना जाएगा।
क्यप प्रत्यय विशेष कुछ धातु में जुड़ता है। जैसे कभी पूछ लिया गया शिष्य शब्द की रचना कैसे हुई है, तो शिष्य शब्द में सास धातु है और सास धातु के साथ में क्यप प्रत्यय जुड़ने से शिष्य है बनता है। पुल्लिंग में शिष्य है, स्त्रीलिंग में शिष्या, नपुंसकलिंग हो तो शिष्यम जैसे रूप बना सकते हैं। वचन के अनुसार चलें तो एक वचन में शिष्य है, द्विवचन में शिष्यौ, बहुवचन में शिष्यः, राम शब्द की तरह रूप चल गए। स्त्रीलिंग में बनाना है तो लता की तरह लता, लती, लता, ऐसे शिष्या, शिष्ये, शिष्याः ये रूप बनेंगे। अब वृ धातु में कौन सा प्रत्यय है तो क्या प्रत्यय है, वृत्यम, वृत्ति, वृत्यानि ऐसे रूप बने हुए हैं। ऐसे एक प्रत्यय है अणिनी प्रत्यय, इसमें अंत में हमें दीर्घ ई की मात्रा लिखी हुई मिलेगी और साथ में कोई ना कोई धातु के पहले शब्द भी होगा। उष्ण भोजी, प्रियवादी, सत्यवादी ऐसे शब्द आते हैं तो इनमें हम उष्ण भोजी, प्रियवादी, मितभाषी, सत्यवादी, इनमें कौन सा प्रत्यय है तो वहाँ णीनी प्रत्यय होगा। अंत में पुल्लिंग ये इन शेष रहता है और पहचान ये है पुल्लिंग में तो दीर्घ ई की मात्रा लिखी हुई मिलेगी, स्त्रीलिंग में हमें इनी अंत में लिखा हुआ मिलेगा और नपुंसकलिंग होगा तो अंत में इन लिखा हुआ मिलेगा। उष्ण भोजी, उष्ण भोजिनी, उष्ण भोजिन, प्रियवादी, प्रियवादिनी, प्रियवादिन, सत्यवादी, सत्यवादिनी, सत्यवादिन ऐसे रूप हमें पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग में बनते देखने को मिल जाते हैं। जैसे उष्ण भोजी में कौन सा प्रत्यय है तो उष्ण तो मूल उपपद है, भुज धातु है और णीनी प्रत्यय है। प्रियवादी में कौन सा प्रत्यय है तो प्रिय उपपद है, वद धातु है, णीनी प्रत्यय है, ऐसे चलेंगी। और वचन के अनुसार चलें तो उष्ण भोजी, उष्ण भोजी नौ, उष्ण भोजी न है, ये इनके वचन के अनुसार रूप चलते हैं। इस तरह में तो प्रियवादिनी, प्रियवादिन्यौ, प्रियवादिन्यः रूप बनेंगी। नपुंसक में सत्यवादिन, सत्यवादिनी, सत्यवादानी रूप जैसे बनेंगे। तो इस तरीके से ये कृत प्रत्ययों की पहचान करने का एक सामान्य तरीका है। ये तरीका केवल रीट परीक्षा के लिए सामान्य हमें बिना विद्वान बने केवल प्रत्यय से अंक कैसे ले लें उसके लिए एक तरीका बताया गया है। शब्द को देखो, अंत में क्या आ रहा है वो चीज़ देख करके आप प्रत्यय की पहचान कर लो कि यहाँ कौन सा प्रत्यय हो सकता है। आज हमने केवल यहाँ पर कृत प्रत्यय जो धातुओं के साथ में जुड़ते हैं उनके बारे में ही पढ़ा है। शब्दों के साथ जुड़ने वाले प्रत्यय तद्धित प्रत्यय होते हैं उनके बारे में और स्त्री प्रत्ययों के बारे में अलग से अगले वीडियो में अध्ययन करेंगे। सभी को धन्यवाद एवं शुभकामनाएं।